हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करते हो आप सब अच्छे होंगे। गुड सभी को गुड इवनिंग। मतलब ये शाम का टाइम है, मैं अभी खाना बनाने के लिए आ चुकी हूँ। मतलब अभी खाना नहीं बनाऊंगी, लेकिन सब तैयारी करके रख दूँगी। मेरे को एक्चुअली आज बर्थडे है, मैं कुछ स्पेशल बनाना था मेरे को, लेकिन हुआ नहीं, क्योंकि जैसे कि प्रीवियस ब्लॉग आप देख चुकी हूँ कि मैं ग्रोसरी हॉल शेयर किया था आपके साथ। तो नैना के पापा को बोली थी कि चाउमीन लेने के लिए, लाने के लिए, लेकिन वो मार्केट में नहीं मिला तो लेके नहीं आई। मेरा दिमाग में ये था कि चाउमीन बनाऊंगी, क्योंकि ऐसे तो मार्केट से चाउमीन बना हम खरीद के खाते हैं, मार्केट से तो मैं खाई नहीं क्योंकि मेरे को पसंद है नहीं, लेकिन नैना के पापा जैसे बनाते हैं ना वही वाला पसंद है। मैं तो कभी खुद बनाई नहीं, हमारे घर में कभी बनी नहीं, सच बताऊँ, क्योंकि मतलब झूठ बोलना क्यों है जब जो है नहीं, जो सच है वही बताओ। तो कभी नहीं बनाई। अगली बार जो अगले साल जो जो कोविड हुआ था, मतलब लॉकडाउन हुआ था, अगले साल हुआ था। और यहाँ पे जो रहते हैं हमारा जो जो पड़ोसी है, मतलब यहाँ पे जैसे कि जो बाबा जी लोग रहते वहाँ पे एक, एक दो बार बनाए थे नैना के पापा ने, चाउमीन बनाए थे। दोनों दो तीन बाबा जो यहाँ पे जो लोग जो थे वो लोग बना के, क्योंकि मार्केट से तो कुछ लाना ही नहीं था, मतलब मार्क, मार्केट से बंद था, मतलब लॉकडाउन था, तो इसी वजह से घर में सब बना बना के खाते थे। तो नैना के पापा को, क्योंकि सच बताऊँ कि नैना के पापा खाना बनाते हैं ना, ऐसे तो बनाते कभी नहीं, लेकिन वो जब बनाते हैं ना बहुत टेस्टी वाला खाना बनाते हैं, एकदम उंगली चटते रहोगे। तो नैना के पापा बनाए थे चाउमीन, तो वो मैं खाई थी। मतलब मैं मार्केट मार्केट से सच बताऊँ, मार्केट से ख़रीद के नहीं खाती हूँ, क्योंकि वो जो अच्छा नहीं लगता मेरे को मार्केट मार्केट से ले लेके खाने के लिए। तो मेरे को मन था, कब से मन था कि नैना के पापा को बोलूँगी मेरे लिए चाउमीन बना देंगे, तो वो उनको ना टाइम नहीं मिलता था। तो इस बार अभी लॉकडाउन है, जैसे कि हमारे यहाँ पे मतलब पाँच तारीख से उन्नीस या बीस तारीख तक ऐसे कुछ लॉकडाउन है। तो सोचे कि चलो क्या बोलते हैं, टाइम भी है, मतलब लॉकडाउन हो गया था बुधवार को, सॉरी मंगलवार मंगलवार को हो गया था। तो नहीं, मंगलवार को नहीं हुआ था, फिर भी मैं सोची कि रात नौ बजे तक तो है, उनको बोलूँगी कि मेरे लिए चाउमीन बनाएंगे। बोल के रखी थी सब्जी ले आओ, गो गोभी पत्ता गोभी जो कुछ जो चाउमीन में पड़ता है, लेकिन मेन चीज़ नहीं मिला, चाउमीन नहीं मिला। तो फिर मेरा मन नहीं हुआ क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ ऐसे सोच के, फिर मतलब चना भिगाना था मेरे को, जो होता है ना, जो ये छोले बनाना था मेरे को, लेकिन भिगाई नहीं थी तो फिर अच्छा नहीं लगा। तो फिर क्या क्या करूँ क्या करूँ, तो फाइनली मैं डिसीज़न लिया लिया कि मैं जो आलू जो क्या बोलते हैं, ये आलू दम बनाऊँगी। तो मतलब मतलब फिर आलू सारे, आलू, लहसुन, प्याज जो सारे सामान था सब छील छाल के रख दिया सब मतलब मसाला मसाला के लिए जितना सारे सामान था ये सब रेडी करके रख दिया। फिर उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे प्याज और उसको कट कर दूँगी। प्याज जो मसाला में मसाला बनाने के लिए जितना जो चाहिए वो कट कर लूँगी। फिर वो तेल में फ्राई करने के लिए जितना प्याज चाहिए चाहिए वो सारे कट कर लूँगी। यहाँ पे आलू तेल में मतलब फ्राई किया हूँ कि मतलब आलू सिझा के भी आप उगल के उगाल के भी बना सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा सोची कि इस इस तरीके से बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैं आलू तेल में फ्राई करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल खाता है मतलब लगता है। तो यहाँ पे मेरे देख सकते हो आलू फ्राई हो गया है मतलब यहाँ पे मेरी प्याज भी कट चुका है। मैं अभी मसाला बना दूँगी, वो मैं share कर देती हूँ आप मैं कैसे आलू दम बनाती हूँ वो आपके साथ share कर देती हूँ। तो क्या क्या कैसे कैसे बना रही हूँ। तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था तो उसको निकाल दिया। तो थोड़ा सा जीरा दे दिया हूँ, तेज़पत्ता देना था लेकिन मेरे पास तेज़पत्ता नहीं था और मेरा भी मन याद ही नहीं था कि रसन में लाने के लिए, क्योंकि जैसे कि मैं बोली थी ज़्यादा नहीं है, मतलब ज़्यादा सामान हम लेके रखते नहीं हैं क्योंकि जब चाहिए होता है लेके आए थे। तो टमाटर नहीं था, टमाटर हमारे पड़ोसी से दो लेके आई थी। तो नैना के पापा को बोली थी कि मेरे को टमाटर चाहिए, तो पहले बोले तो मार्केट बंद हो गया, नहीं मिला। फिर उसके बाद लेके आ गए। फिर मैं दो टमाटर, ज़्यादा टमाटर नहीं डाली क्योंकि अभी लॉकडाउन हो जाएगा कल से, तो इसी वजह से ना बहुत सारे सब्जी का बहुत रेट है यहाँ पे, मतलब कि एक किलो को टमाटर साठ रुपया, इतना रुपया टमाटर दे के कौन खाएगा, मतलब इतना रेट हो जाएगा तो फिर खाने में दिक्कत हो जाएगा। और अभी हमारा दुकान सब कुछ बंद है, क्या करें, घर में बैठ के खा रहे, जो भी है उसी से काम चल चला रहे, क्योंकि इतना हम तो इतना बड़े आदमी नहीं है कि बैठ बैठ मज़े से खाएंगे, इसीलिए जो सामान लेके आए थे वो थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेंगे, कोई नहीं। मतलब वो जितन मतलब जितना भी सामान आए हैं उसी में काम चलाएंगे। पंद्रह दिन के लिए तो बोले हैं लॉकडाउन होगा, पता नहीं कितना दिन के लिए होगा। अगले साल भी ऐसे बोले थे पंद्रह दिन के लिए लॉकडाउन, लेकिन कुछ ज़्यादा ही लॉकडाउन हो गया था, दो महीने तक, ऐसे कुछ डेढ़ दो महीने तक। तो यहाँ पे मैं मेरी प्याज फ्राई होने तक मैं टमाटर दे दिया। फिर टमाटर देने के बाद थोड़ा सा नमक दे दिया, थोड़ा सा नहीं, मतलब जितना नमक चाहिए वो दे देती हूँ, क्योंकि मेरे को ना दो दो तीन बार देने में ना मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा ही नमक हो जाता है, मैं एक बार ही देना पड़ता है, मतलब देती हूँ तो ठीक रहता है। फिर थोड़ा सा कलर वाला लाल मिर्च पाउडर दे दिया हूँ, थोड़ा सा कलर आने के लिए, और आधा लहसुन प्याज जो पेस्ट किया था उसको दे दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे तीखी वाली मिर्ची है जो पाउडर है, मिर्च पाउडर मतलब वो दे दिया, फिर हल्दी पाउडर दे दिया। मतलब जो सारे मतलब कुछ ज़्यादा ही सामान, जैसे कि ज़्यादा सामान मेरे पास है नहीं तो जो ज़्यादा भी कुछ दिया नहीं, जितना बस सिंपल सा बनाई हूँ, लेकिन टेस्ट भी बहुत टेस्टी हुआ था। आप एक बार ऐसे बना के खाइए। मैं तो बनाती हूँ, आप एक बार ये गरम मसाला है, जो मीट मसाला मीट मसाला, जो गरम मसाला होता है ना वो, और थोड़ा सा ब्लैक पेपर दे दिया हूँ, जो का, क्या, काला नमक, ये ऐसे बोलते हैं ना काला नमक ऐसे, जो ब्लैक पेपर है वो दे दिया। फिर उसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और थोड़ी देर के लिए भूनने दूँगी। फिर उसके बाद जो मसाला, जो ये मिक्सचर में जो था, थोड़ा सा मसाला लगा था उसका पानी, उसको फिर अच्छे से दे के उसको ढक दूँगी। उसके बाद मैं मतलब अच्छे से मसाला को पका दूँगी, क्योंकि तेल जब तक रिलीज़ नहीं हो जाएगा ना तो उस उतना तक भुनो तो अच्छा होता है, नहीं तो कितना भी मसाला डालो लेकिन सब्ज़ी अच्छा नहीं लगता। तो एकदम अच्छे से मैं पका दूँगी उसको। फिर देख सकते हो मेरा सब्ज़ी मसाला एकदम पक गया है और तेल भी छोड़ चुका है। तो यहाँ पे फिर मैं उसके बाद दे दूँगी आलू, जो भुना हुआ जो तेल में फ्राई किया था वो आलू। और नैना साइड में आके मेरे को डिस्टर्ब कर रही है, तो इसीलिए मैं उसको बोल रही तुम जाके बैठो, उसको भूख लगी थी। ज़्यादा भी टाइम नहीं होता, लेकिन कुछ सब्जी बनेगा ना उसको इंटरेस्ट रहेगा क्या बन रहा है क्या हो रहा है, नया सब्जी कुछ। मैं ऐसे आलू दम आलू उगल के मैं बनाती हूँ, लेकिन इस बार मैं थोड़ा सा फ्राई करके बनाई हूँ, तो उसको देखने का मन है। तो फिर अच्छे से मैं उसको ना भून दूँगी। और बट ये मेरा बर्थडे स्पेशल डिनर है, क्योंकि ज़्यादा कुछ बनाना नहीं है। अगली बार बर्थडे में ना जो अगले साल जो मेरी बर्थडे है, जो मेरी दूसरे चैनल है, उस चैनल में जाके चेक कर सकते हो। मेरे चैनल का जो नेम है माई स्मॉल लाइफस्टाइल मोनालिसा, मेरे चैनल में जाके चेक कर सकते हो। उसी चैनल में बहुत मैं छोले भटूरे बनाई थी और इस नैना के पापा लेके आए थे गर्मा गर्म जलेबी और मंचूरियन लेके आए थे, वो बनाए थे यहाँ पे। तो कोई नहीं, जो जैसे जब होता है जो होता है, तो जब मिलता है जो मिलता है खा खा खाना खा लो, कोई नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अच्छे से भून लिया। फिर उसके बाद ना मैं गैस में पानी रख दिया था गर्म होने के लिए, क्योंकि आप जब भी कुछ मसाला का चीज़ बनाओ ना पानी देने के लिए, तो ठंडा पानी मत दो, क्योंकि ठंडा पानी देने से टेस्ट कुछ अलग होता रहता है, और गर्म पानी दे दो ना उसका टेस्ट कुछ अलग हो जाता है। और यहाँ पे मैं पानी जितना चाहिए दे दिया हूँ। और देख सकते हो मैं यहाँ पे मेरा मेरे कपड़े के ऊपर जो मसाला और गंदा हो रहा था, तो मैं एक नैना के पापा का एक है जो तौलिया है, मैं उसको ऐसे मतलब दे दिया हूँ। फिर उसके बाद ना मैं अच्छे से ढक दूँगी। ढकने के बाद थोड़ा सा उगल उगल जाने के बाद फिर मैं उसको क्या करूँगी ना, अच्छे से पका दूँगी। तो मेरे ये हो गया, थोड़ा और थोड़ा सा पकना है। तो देख लीजिए मेरा बर्थडे स्पेशल aloo dum और पूड़ी और गुलाब जामुन, रसगुल्ला। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा share कर दीजिए, like कर दीजिए, चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो बाय बाय, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ। तो चलिए, कैसे लगा मेरे को ज़रूर comment करके बताइए। Bye bye, good night.